मिक्सर में दो कप भुट्टे के दाने डालें। अब इसमें तीन हरी मिर्च डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अब इसे मिक्सिंग बॉल में निकाल लेंगे। इसमें एक छोटा चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच खड़ा धनिया हल्का सा कूट कर डालेंगे। अब सात से आठ पिंच हींग, क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। इसमें हरी मिर्च भी डाली है तो आपके टेस्ट के हिसाब से मिर्च ऐड करें। नमक भी आपके टेस्ट के हिसाब से लें और आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे। अब एक मुट्ठी कटा हुआ हरा धनिया और भुट्टे के दाने डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये बैटर काफ़ी पतला है, इसलिए बाइंडिंग के लिए इसमें चावल का आटा ऐड करेंगे। आप चाहें तो बेसन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन चावल के आटे से भजिए बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो अभी मैं वन फोर्थ कप चावल का आटा ऐड कर रही हूँ, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी बैटर चम्मच में से एकदम से नहीं गिर रहा है और थोड़ा सा बाइंड होकर गिर रहा है। चावल के आटे को बहुत ज़्यादा भी ऐड नहीं करना है, सिर्फ बाइंडिंग के हिसाब से ऐड करें। अब कढ़ाई में तेल को अच्छा तेज़ गर्म करेंगे। तो यहाँ पहली ट्रिक थी बाइंडिंग के लिए चावल के आटे का इस्तेमाल करें, वो भी उतना ही कि बैटर थोड़ा बाइंड होने लगे। दूसरा, तेल अच्छा तेज़ गर्म करें, एकदम गर्म तेल में ही भजिए डालें क्योंकि इसमें बाइंडिंग के लिए कम आटे का इस्तेमाल किया गया है और बेसन भी नहीं डाला है। तेल कम गर्म होगा तो बैटर बिखर जाएगा और बूंदियाँ बनने लगेंगी। तीसरा, भजिया डालते डालते तेल का टेम्परेचर कम होगा, इसलिए चार से पाँच भजिए डालने के बाद थोड़ा रुके और फिर डालें। भजिए को अच्छा लाल कलर आने तक फ्राई करें। जो भजिए पहले फ्राई हो जाएं उन्हें फटाफट निकालते जाएं। तो मेरे सारे ट्रिक्स को फॉलो करते हुए बारिश के मौसम में इस तरह से एक बार भुट्टे के भजिए ज़रूर बनाइए और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।